Welcome welcome है आपका मेरे चैनल पर एक बार फिर से। आज मैं एक बहुत ही न्यू टाइप की recipe लेके आई हूँ, मैगी पूड़ा। Maggi का पूड़ा आज तक किसी ने नहीं बनाया है तो मैंने बना लिया। ये खा कर देखें, बहुत टेस्टी होता है और बच्चे Maggi मांगते रहते हैं, अनहेल्दी होती है। तो बीच में ऐसे इंग्रेडिएंट्स पड़े हुए हैं, आटा है, तो ये हेल्दी भी बहुत है। आप चाहें तो इसमें बहुत सी सब्ज़ियाँ भी डाल सकते हैं। मेरे पास जितना जो था मैंने डाल दिया। तो जल्दी में थी तो जल्दी जल्दी जो बन जाती है ये recipe. जल्दी छोटी भूख लगी हो या जल्दी हो, टाइम ना हो तो आप इसे बना सकते हैं। ये मिर्ची ले लीजिए, प्याज और अदरक और टमाटर और Maggi, आटा और मैगी मसाला और Maggi के मैग पैकेट में जो मसाला होता है वो भी डालेंगे हम। अलग से मैगी मसाला ले लिया था मैंने, वो भी डाल लिया बीच में। ये देखिए, बहुत ही इजी recipe है, आसानी से बन जाती है। आपने Maggi को पैकेट को खोल के अगर इसे छोटे छोटे पार्ट्स में इसको ऐसे क्रंची ये क्रश कर लेना है। तो सब चीज़ों को हम मिक्स करेंगे अब। इनको अच्छे से मिला के नमक बाद में डालेंगे। अगर पहले डालेंगे तो आ, पता नहीं चलेगा क्योंकि इसमें पानी भी डलेगा थोड़ा, तो उसके हिसाब से नमक को बाद में डालना है। पहले इस घोल को आप घोल लीजिए अच्छे से। Maggi को कच्चा ही डालना है, पका कर नहीं डालना है। ये Maggi पूड़े में जब हम तवे पे बनाएंगे इसको तो अपने आप ही बन जाएगी। तो अगर लगे कि आपका ये घोल पतला हो गया है तो आटा और डाल लें। ये गाढ़ा गाढ़ा घोल ही घोल ही बनाना है, ज़्यादा पतला घोल नहीं होना चाहिए, तो गाढ़ा गाढ़ा ही बनाना है इसे। तो आप चाहें इसमें बेसन, सूजी वगैरह भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन मैंने आटा ही इसमें मिक्स किया है और सब्ज़ियाँ बहुत सारी मिक्स कर सकते हैं। तो मैंने आज इसमें प्याज और टमाटर, हरी मिर्च, अदरक यही डाला है। ये अजवाइन भी डालूँगी और ज़ीरा डालूँगी। थोड़ी सी अजवाइन और ज़ीरा डाल दें बिना भुने हुए ही। तो अच्छे से इसको Maggi के जो Maggi है उसको अच्छे से तोड़ लीजिए। बिल्कुल भी चूरा नहीं करना है, पीसेस रहने देने हैं, लेकिन बिल्कुल भी मोटी मोटी नहीं रहने देनी।
तो अच्छे से ये घोल हमारा जो है तैयार हो चुका है। अब जब ये घोल आपकी कंसिस्टेंसी के हिसाब से पतला घोल तो रहना रखना नहीं है, तो जितना घोल गाढ़ा गाढ़ा रखना है तो नमक को बाद में डालिएगा। तो थोड़ी सी लाल कश्मीरी मिर्च डालनी है, थोड़ी सी दड़ा मिर्च डाल दीजिए थोड़ी सी, और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर जो होता है वो डाल लें। तो ये आ गया मैगी मसाला, ज़ीरा और अजवाइन। अब हम तवे तवे के ऊपर जो रिफाइंड ऑयल है वो डालेंगे या फिर घी डालेंगे, लेकिन रिफाइंड ऑयल में ही अच्छा बनेगा ये, घी में बाद में जम जाता है। तो ऑयल से ये होगा कि बाद में वो जमेगा नहीं, ठंडा भी हम खा सकते हैं। घी वाला जो होता है, मक्खन वाला, वो हमें गर्म करके ही खाना पड़ता है। तो ये देखें, चम्मच की सहायता से धीरे धीरे इसको फैलाएं। पहले हम सारा जितना चाहिए हमें उतना हम डाल लेंगे, बाद में फैलाएंगे। तो इसको धीरे धीरे ऐसे ऐसे करके फैलाते जाएं, फैलाते जाएं, जहाँ तक फैलता है वहाँ तक फैलाते जाएं। जितना बड़ा बन बन सकता है उतना बड़ा फैला लें, बिल्कुल भी पतला नहीं रखना है इसको, फैला के मोटा मोटा ही रखना है। अच्छे से सब जगह से बराबर होना चाहिए, गोल होना चाहिए और शेप जैसी भी हो <laughs> गोल ही अच्छी लगती है। कहने का मतलब ये है कि आप हर जगह से, बीच में से, सेंटर साइड्स में से एक जैसा होना चाहिए। ये नहीं कि कहीं ज़्यादा मोटा है तो कहीं पतला है। सब जगह से एक जैसा एक सार कर लें इसको।
अब ये पूड़ा एक साइड से बना कैसे है, बन चुका है या नहीं बन चुका है, इसको हम तवे को हिलाकर देखेंगे। अगर ये तो तवे, तवा हिलाने पर ये मूव करने लगे, इधर उधर जाने लगे, तो फिर समझ लें कि ये एक साइड की पक गई है, फिर हम इसको पलट सकते हैं। अगर ये हिला, तवा हिलाने पर मूव ना करे तो समझ लीजिए अभी ये तवे के साथ चिपका हुआ है तो ये बना नहीं है, ठीक है ना। ये बहुत ही आसान सी एक ट्रिक है, आसान सा। नहीं तो हम कभी-कभी ऐसे कलछी से ही इसको देखते रहते हैं, नीचे से रगड़ रगड़ के उतारते हैं, ऐसे नहीं करना है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि ये बन चुका है एक साइड से, उसको तवे को हिला हिला कर देखेंगे तो ये जब बन जाएगा तो अपने आप ही ये मूव करने लगेगा, अदरवाइज़ ये जब तवे के साथ ही चिपका रहेगा। तो हमने ये हिला के देख लिया तवे को और हमारी एक साइड पक गई थी तो हमने इसको पलट लिया है। और दूसरी साइड, दूसरी साइड जो होती है वो, वो चिपकती नहीं है, ऑटोमेटिकली वो चिपके नहीं, चिपकेगी नहीं। जब एक साइड बन जाती है तो दूसरी साइड नहीं चिपकेगी, तो उसको आसानी से हम पलट सकते हैं। देखते रहें बीच बीच में पलट पलट के साइड्स को पकाते रहें जब तक कि ये कुरकुरा नहीं हो जाए, ऊपर से ऐसे आवाज़ ना आने लगे इसके कुरकुरेपन की, तो तब तक इसको पकाते रहें। और धीमी आंच पर, पहले तो इसको तेज़ आंच पर रखना है, तो बाद में इसको धीमी आंच पर रखिए। धीमी आंच पर क्या होता है कि ऊपर की जो परत होती है वो भी कुरकुरी हो जाती है, तो जो बीच में होता है तो वो बीच में से भी पक जाता है अच्छे से, आटा कच्चा नहीं रहता है। ये देखें कितना अच्छा बन गया है। अगर आप सभी को मेरी ये यूनिक सी recipe पसंद आई हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि आने वाली मेरी न्यू recipe आप तक पहुंच सके और आप उसको वॉच कर सकें। मेरी हर recipe को और मेरी वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा।